हेलो नमस्कार दोस्तों आप लोगों का आपके यूटूब चैनल MSKBM Institute में स्वागत है हम लोग देखिए क्लाश 10th का जो मोडल पेपर है उसे डिसकस कर रहे थे तो उसी को हम लोग इस्टार्ट करते हैं क्लाश 10th के मोडल पेपर में हम लोग आज डिसकस करने जा रहे हैं एसेस्टी का मोडल पेपर सेट नमबर 1, 2, 3, 4 और 5 सारे सेट को हम लोग डिसकस करेंगे आप लोग को पता होगा कि इस बार हम लोग जो एक्जाम है वो क्या है एमसी क्यू पैटर्न पे है ठीक है तो एमसी क्यू का मतलग क्या होता है कि बहुत सारे एंसर चार ओप्सन दिये रहेंगे और उसमें से कोई एक एंसर सही होंगे हमारा कोश्चन जो है वो 40 मार्क्स का है तो आपको पास 4 सबजेक्ट है हिस्ट्री, जोग्रफी, सिविक्स और इकोनोमिक्स, इतिहास, भुगोल, सामाजिक विज्ञान और अर्थ सास्त्र सारे चेप्टर से हम लोगों के पास कितने नमर के कोश्चन हैंगे 10-10 मार्क्स के कोश्चन आएंगे तो इस वीडियो में हम लोग हिस्ट्री का जितना भी पास सेट है हम लोगों का तो उसके सारे कोश्चन को डिस्कस करेंगे मतलब हिस्ट्री का हम लोग पूरा 10 मार्क्स अपने लिए पूरे तरह से क्या कर लेंगे अच्छे से कर लेंगे ताकि हम लोगों कोई एक्जाम में कोई प्रॉबलम ना हो मतलब टोटल हम लोग यहाँ पे अभी 50 कोस्चन जिकर करेंगे जो किसे रहेगा हिस्टरी से रहेगा ठीक है तो हम लोग बीना टाइम पास के एके करके सारे question को discuss करते हैं आप बने रही है लाज तक आपको बहुत ही आसानी से समझ मैंगा सारे question का answer तो देखिए सबसे पहला question set 1 का है France की क्रांती कब हुई तो France की क्रांती हुई थी 14 जुलाई 14 जुलाई 1789 को हुई थी तो ज़दी हम बात करें 14 जुलाई 17 सनेवासी तो देखिए 14 जुलाई 17 सनेवासी कौन सा option है गहा नमबर option है उस समय राजा कौन थे तो जदी मैं याद दिला दू तो आपको याद होगा लूई 16 लूई 16 कौन थे राजा लूई 16 ठीक है दूसरा question क्या पुछता है समाजिक उपबंध social contact नमग पुष्टक के लेखक कौन थे तो ये इसके जो लेखक है वो है Russo कौन है Russo Russo कौन थे फ्रांसिसी लेखक और दार्शनिक भी थे फ्रांसिसी लेखक थे और दार्शनिक थे अगला question है यंग इटली सोसाइटी की अस्थापना किस ने की तो इसका एंसर है जूसेफी मेतिसनी क्या है जूसेफे मेतिसनी लेकिन जब हम लोग इंगलिस में लिखते हैं तो THISनी लिखते हैं म अब जल देकिएगा जूसेफी मेतिसनी तो यह ऑपशन भी रहेगा तो आप लही बोले हो कि नहीं था जूसेब पेमितिसनी नाम है इसका किस्का सत्पना कहतें ते यंग इटली सोसाइटी क d इतली का एकी करन कब हुआ? मतलब इतली एक कब हुआ? तो इतली एक हुआ 1861 स्वी में ठीक है? 1861 स्वी में इतली एक हुआ और उससे में राजा किसे बनाया गया था? इमेनुएल दूतिये को किसे बनाया गया था? इमेनुएल देखिए याद रखिएगा नाम इमेनुएल दूतिये ये भी कोश्चन पुछा जा सकता है आपसे ये नहीं कि सिर्फ कब हुआ कौन राजा बना ये भी पुछा जा सकता है तो इमेनुएल दूतिये इसी तरह मैं सा उनको संग जॉलवेरिन के अस्थापना किसकी पहल पर की गई थी तो जॉलवेरिन के जो अस्थापना है वो 1834 सिस्वी में की गई थी 1834 सिस्वी में किसके पहल पर तो प्रसा के पहल पर की गई थी ठीक है जिसमें अधिकांस बेसिकली जर्मन के जो राज्य है न वो सामिल हो हुई थी किसके पाहल पर हुई थी जॉलवेरीन सुन संगिया सापना प्रसा के पाहल पर 1834 इस्ट्वी में इसके बाद देखिए यह सब जीतने के नामक पुष्टक के लेखक कौन थे अगला कोशन है जलिया वाला बाग हत्या कंड कब हुआ अब हम लगाते हैं तीसरा चप्टर या फिर जिसके बास नया बुख होगा उसका दूसरा चप्टर होगा भारत में राश्टवाद का हुद है उसमें जलिया वाला बाग हत्या क किस ने की थी, तो हिंद इसोराज नामक फूपोच्टब किये थे महत्मा गांदी, कौन किये थे महत्मा गांदी 1990 OSB में, तो यहाँ पर 1 द्यान में रख्येगा हिंद सावराज की जो अस्थाप्ना किये थे महत्मा गांदी 1990 OSB में, अब हम लोग देखते हैं अगला कोश्चन तो देखे अगला कोश्चन क्या है सवराज हमारा जन्मसी तदिकार और इसे हम लेकर रहेंगे या किस ने कहा था तो यह कहे थे बाल गंगाधर तिलक कौन कहे थे बाल गंगाधर तिलक अगला कोश्चन देखे क्या है ब्रेटिस सरकार ने कैसर ए हिंद की उपाधी से किसे सम्मानित किया तो प्रेटिस आगर ने कैसर ए हिंद की उपादी से सम्मानित किया था महात्मा गांधी को किसको सम्मानित किया था महात्मा गांधी को सिमांत गांधी किसे कहा जाता था सिमांत गांधी मतलब जो गांधी जी के फॉलावर टाइप में थे तो उन्हें कह अबदुल्गफार खान को घ्रकार अबदुल्गफार ओगा यहां पर घृब हो अगिन पर ऊकुर घृब इसरे को तो यह मैंने पहले सेट में पता दिया था यहां पर अगला कोशन है अगला तो और फक्लाथ देखिनह यहां पर प inspect वाउशन The Spirit of Law नामा कुस्तक के लेखक कौन थे तो इसके लेखक का नाम है Montescue कौन है? Montescue यह France के उपनियासकार थे और नियाइविद थे मतलब कानून के जानकार थे ठीक है? The Spirit of Law जो पुस्तक थे उनके लेखक Montescue थे उसके जदी बात करें यह का कथाने जब France शिखता तो बाकी उरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है तो यह बात बोले थे Maternik कौन बोले थे? Maternik Maternik होगा काने Maternik क्योंकि उसके उसमें France जो था वो बहुत डबलब कर चुका था तो उसके कारण क्या हो रहा था? कि जदी France में कोई प्रॉबलम हो तो वो पूरे यूरोप में देखने को मिलता था इसलिए यह word कहा गया था Maternik के द्वारा के जब France शिखता है तो बाकी उरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है जर्मनी का एकी करन कब हुआ? तो जदी इसका बात करें जर्मनी का एकी करन कब हुआ? तो जर्मनी का एकी करन हुआ 1871 में 18 जनवरी के समय जब वर्साइब में सबको बुलाया गया था ठीक है? 18 जनवरी 1871 को और राजा किसको बनाया गया था सबसे पहले? उसका नाम था विलियम पर्थम तो इस समय राजा का भी नाम आप याद कर लिजे क्योंकि हो सकता है कि किसी कोश्चन में मतलब एक जन में आपको राजा का भी नाम पुछ दे तो इसके राजा कौन थे? विलियम पर्थम फ्रेडिक्स आर्यू कौन थे? जदि आप हिस्ट्री का पहला चेप्टर में पहला पेज में देखिएगा तो आपको दिखेगा एक डाइग्राम मनाया हुआ और उसके बारे में बताया गया तो फ्रेडिक्स आर्यू क्या थे? एक फ्रांसिसी कलाकार थे मतलब जो चित्र बनाते थे तो फ्रांसिसी क्या हो जाएगा? चित्रकार फ्रांसिसी चित्रकार ये एक डाइग्राम मनाया थे आपको पहला पेज में याद होगा जिसमें सारे देश के लोग अपने हाथ में धंडा लिए खड़े थे लाइन से एक एक करते हुए अगला कोश्चन क्या पुचा है? गांधी जी दच्छी न फिरका कब गए? गांधी जी दच्छी न फिरका कब गए? तो इसका एंसर क्या होगा? गांधी जी दच्छी न फिरका 1893 में एक साल के कॉंट्रेक्ट पर गए थे वहाँ पर आवक आलत करने तेकिन वहाँ पर भी उन्हें क्या देखा? भे दवाव देखा थीक है? तो उसके लिए वहाँ पर भी उन्होंने सत्यागरा की लड़ाई लड़ी तो गांधी जी गए थे दच्छी न फिरका 1893 में एक साल के कॉंट्रेक्ट पर चारी-चारा में हिंसात्मा घटना कब हुई? तो देखे चारी-चारा में जो हिंसात्मा घटना हुई वो हुई 5 फरवरी 1922 को इसमें क्या हुआ था? लगवग में 22 पुलिस कर्मी जो थे उन्हें क्या कर दिया गया था? पुलिस लोग थे उन्होंने क्या किया पुरा पुलिस स्टेशन में ही आग लगा दिया ठीक है? इसी के कारण असहयो गांदोलन ने गांधी जी ने असहयो गांदोलन को वापस भी ले लिया था ज़दी आप पढ़ेंगे तो आपको पते चलेगा अगला कोश्चन देखिए क्या ब पीना मुकादमा चला है आपको दो साल तक जेल में डाला जा सकता है तो इसी एक्ट से जो भारतिये थे वो क्या थे नाखुष थे इसलिए वहाँ पे मिटिंग वगर आभी बुलाया गया था हरताल वे श्टार्ट हुआ था इसके बाद ही घटना घटा था जलिया बाला भ कॉस्ताँ से यह जो रचaiता है मतलब जो लेखःता है शाग युँन का नाम है बंकेम चंद्र चटो पाध्या रहा था दुसरा सेट अब हम लोग इस हैं तिसरे सेट में पहला कोर्ची आप फ्रांच की करांथीका फिर से वह क्वेकोश्ट तो हम लोगों पता है 14 जुलाई, 1780 को लुईस सल्ला थे उनके एगेंस्ट में हुआ था उनके विरुद्धे में हुआ था फ्रांच की ख्रांथीका अग्रुदुद किसे कहा जाता है फ्रांस में जो क्रांती हुआ था उसका अग्रुदूत हम लोग किसे कहते हैं तो सबसे पहला जदि आप यहां पर बात करें तो मैं बताता हूँ कि जो फ्रांस के क्रांती का अग्रुदूत थे उन में किसका किसका नाम था एक थे Walther यहाँ पर ब्हान में रखियेगा नाम, Walther एक थे Montescue कौन थे? Montescue उसके बार एक और थे जिनका नाम था Russo क्या नाम था? Russo Walther, Montescue और Russo तो यहाँ पर देखिए आपका Napoleon दिया हूआ, वो होगा नहीं दिदरो दिया हो वो होगा नहीं रूसो होगा लेनिन भी नहीं होगा तो इसका question का answer क्या है प्रांस के क्रांती का अग्रोद० उसके कहा गया रूसो को कहा गया तो अब बात करते हैं हम लोग विष्मार्क जर्मार्णी का चांसलर कब बना तो बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर बना 1871 इस्वी में जो 1890 तक रहा कब तक रहा तदी पूछेगा तो हम लोग कितना बोलेंगे 1890 इस्वी तक वो जर्मनी का चांसलर बनके रहा इसका वो नाम था ओटवन बिस्मार्क इसका एक बहुत बड़ा योगदान है जर्मनी के एकी करण में जर्मनी के एकी करण में क्या है? बहुत बड़ा योगदान है उसके बाद कोशन बोलता है पहले तुम मनुष से हो उसके बाद किसी देश के नागरिक या अन्य कुछ या कथन किसका है तो basically इस कथन को कहे थे मैतिसनी ने कौन कहे थे मैतिसनी ने कहे थे बहले तुम मनुष्य से उसके बाद किसी देश के नागरिक या अन्यकुछ अब देखिए एक question है बिश्व कोस नामक गरंद की रचना किसने की तो यह question जो है वो आपको अलग-अलग तरह क बिश्व कोस थे जिसे बंगाल में मतलब बंगला में नागेंदरनाथ बसु ने लिखा था और उसे पहले लुईस मुडेरी नाम के एक आदमी थे उन्होंने भी इसे लिखा था शॉल्लास और चोहत्तर इस वे में तो इस question पर आप ध्यान रखिएगा कि बिश्व कोस जो बंगला में लिखे तो उनका नाम था नागेंदरनाथ बसु नाम था उनका तो इस question को आप यहाँ पर मार कर लिजे अच्छे से आप याद रख लिजे इस question को देखिए ये question जो है वो कहीं बुक में है भी नहीं तो आपको इसके लिए टेंसल लेने की विज़रोत नहीं है मुझे लगता है ये गलत से में sprint हुआ है तो आपको एकजाम में नहीं मिलेगा ये question discovery of India नामक पुष्टक के लेखक कौन है तो discovery of India जो पुष्टक है भारत की खोज इसके लेखक है पंडी ज्वालाल नहरू जो 1944 में लिखे थे इसे discovery लिखे थे 1944 में ठीक है भारत की खोज discovery of India अगले question की और आगे बढ़ते हैं तो देखिए अगला question है या कथन किसका है तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें आजादी दूँगा तो इस कथन से तो आप लोग बहुत अच्छे तरह से परिचीत होंगे ये कहे थे नेता जी स्वास्चंद्रबोस तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें आजादी दूँगा बंगाल का विभाजन कब हुआ बंगाल का विभाजन हुआ 1905 इसवी में बंगाल का विभाजन कब हुआ 1905 इसवी में संताल विद्रो के नेता कौन थे तो संताल जो विद्रो के ज चांद और भेरव ही ठे कौन कोन थे चांद और भेरव ठेके सिधु कानी में सबॉत हुआ ता मुवा थाktion टेक है संधाब्स विद्रो उसके बाइद अगला कोशन है खिलापा तान्दॉलन के पर्मुक नेता कौन थे खिलाफात अंदोलन के जो पर्मुक नेता थे मुस्लिम नेता उनका नाम था मुहम्मद अली और सौकत अली दोनों भाई मौलाना मुहम्मद अली और सौकत अली जो आपको खानमर अप्सन में दिख रहा है तो इसका अंदर हुआ अगले सेड की और आगे बढ़ते हैं तो देखे अगले सेड फोर उसमें बोला है ऐसी सरकार या सासन व्योस्ता जिसको किसी परगार कोई अंकूस नहीं होता कहा जाता है उसे हम लोग क्या कहते है निरंकूस वाद यह भी आपको पहला चेप्टर का पहला पेज में मिलेगा इतिहास के बुक में मतान के अधिकार को क्या कहा जाता है तो मतान के अधिकार को कहा जाता है मत का अधिकार मतलब मता अधिकार क्या कहा जाता है मता धिकार बस्तिल या फिर बैस्तिल किले का पतन कब हुआ तो बैस्टिल के लिए का पतन उसी समय हुआ था जब लूइस 16 के एगेस्ट में फ्रांस के क्रांती का स्टार्ट हुआ था 14 जुलाई 1789 में कब हुआ था 14 जुलाई 1789 में पूरा एक भीड ने जेल के रूप में ये कीला था उस पे आकरमन कर दिया था पूरा एक भीड ने 14 जुलाई 1789 में अगला कोशन है 1815 में आयोजित वियना सम्मेलन की मेजवानी किसनी की तो 1815 में जो संबेलन आयोजित किया था वियना में उसकी जो मेजवानी कर रहे थे उनका नाम था ड्यूक मैटरनिक कौन थे ड्यूक मैटरनिक जिन्होंने कहा था जब प्रांच चिकता है तो पूरा यूरोप में सर्थी दुखाम आ जाता है और इन्होंने जिसेप मेटिसनी जो थे उन्हें भी अपने समाज का सबसे बड़ा सत्रू बताया था ये याद रखेगा मैटरनिक जो थे वो चाहते थे कि जो पहले से सिस्टम में वही रहे तो इस संधी के बाद से इस समेलन के बाद में आप से पुछेगा वियना की संधी का भूई तो उसका वियनसर 18-15 होगा उसके बाद से जो इलो का बुर्बो बंस था जिसका राज चल रहा था पहले से बुर्बो बंस का वो उनका फिर से कब जा गया और फिर से बहुत सारे चीज़े जो पहले की तरह थी उस तरह से हो गई अगला कोशन है लिब्रे क्या था तो लिब्रे देखिए फ्रांस में यूज होने वाला जैसे इंडिया में क्या यूज होता है रुपीज रुपिया ठीक है अमेरिका में क्या यूज होता है डॉलर यूएस डॉलर हम लोग बोलते है उसी तरह लिब्रे जो है वो फ्रांस में में समझाता हुआ था हम लोगों का पांच मार्च 1931 में 1931 देखी यह कुश्चन है थोड़ा जो conflicting लग रहा है क्योंकि सब में 1931 दे दिया है तब रिजक्ट नहीं कर सकते हो सब मार्च में तो इसको आप अच्छे से याद रख लिजे कि गांधी इर्विन तम्रहता कब हुआ पांच मार्च 1931 को इसके बाद ही तैइस मार्च 1931 को भगत सिंग को फासी दी गई थी भगत सिंग को तो गांधी जी को पहली बार राश्पिता कहकर किसने संभोधित किया तो गांधी जी गितांजली किसकी रचना है तो गितांजली के जो लेखक हैं जिन्नोंने हमारे राष्ट गांड को में लिखाया है जिनका नाम है रविंदरनाथ टैगोर ठीक है रविंदरनाथ टैगोर हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की अस्थापना किस नहीं की देख आर्मी का नाम क्या है पार्टी का नाम क्या है हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी तो इसके जो स्थापक थे उनका नाम था भगत सिंग कौन थे भगत सिंग भारतिय सम्मिधान कब बन कर तयार हुआ तो भारतिय सम्मिधान जैदी हम लोग बात करें तो बन कर तयार हुआ हम लोगों का 26 नॉबर 1919 को लेकिन इसे लागु कब किया गया 26 जनवरी 1950 द्यान रखेगा 26 जनवरी 1950 को लागु किया गया था बन कर तयार हो गया था 26 नॉबर 1919 तक ठीक है यह था हम लोगों सेट 4 का कोश्टन और एक ही सेट बचा हुई है सेट 5 और आप आसानी से सारे मॉडल सेट का question स्वतंतर्ता समानता एवंग बंधुत्व का नारा किस क्रांती की देन है सेट 5 में देखिए इस question का answer है फ्रांसी क्रांती कौन सा क्रांती फ्रांसी क्रांती ठीक है आप लोग फ्रांसिसी क्रांती में देखे होंगे कि हम लोग उसके लिए लड़ाई लड़ रहेते सोतंतरता का समानता का लड़ाई लड़ रहेते इतले जदी आपसे कोई पूछता है कि किस क्रांती की देन है तो आप लोग क्या बोलिएगा फ्रांसिसी क्रांती के देन है ठेक है बिश्मार्क जर्मनी का पर्थम चांसिलर कब बना ये कोशन फिर से आया है आप याद किजिए 1871 इस भी था इस कोशन का एंसर जो 1890 तक था जर्मनी का चांसिलर मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किन्तु वा सर्वत्र पंधनों में जकडा हुआ है या कथन किस दार्शनिक का है तो इस कथन को कहने वाले जो दार्शनिक थे उनका नाम है रूसो जो फ्रांसिसी बहुत बड़े दार्शनिक थे ठीक है अगला कोशन है किसने कलपना दर्स यूटोपिया में एक आदर्श समाज की कलपना की गई है तो किसके कलपना दर्स में तो आपको पहला जो मतलब चप्टर है हिस्टरी का उसमें पहला पेज में आपको देखेगा एक डाग्राम जिससे बनाए थे फ्रेडरिक सर्यू ने उन्होंने कलपना किया था तो इसका कोश्चन के अंजर क्या होगा फ्रेडरिक सर्यू ने कलपना किया था एक आदर्श समाज की उसके बार आते हैं हम लोग अगले कोश्चन की और यंग इटली की अस्थपना किसने की तो फिर से वही कोश्चन है क्या होगा इसके अंजर? कब हुआ था? तेक है? 1922 में याद रखिएगा आप लो कि कब हुआ था ये करांती पाच फरवरी 1922 में ये पहले भी पूछा था अगले सेट में अगले कोश्चन के और आगे बढ़ते हैं भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुवात कब हुई तो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुवात हुई थी 8 अगस्त 1942 से गदर पाटी के अस्थापना किस नहीं की तो गदर पाटी की जो अस्थापना किये थे वो जेनरली देखिए किये थे सरदार सोहन सिंग भाकना तो हम लोग क्या बोलेंगे इस कोशन का इंसर गदर पाटी के अस्थापना जो किये थे वो लाला हर्दयाल किये थे बात में भगत सिंग भी इस पाटी से जुड़े थे लेकिन इस कोशन का सही एंसर है लाला हर्दयाल सौदेशी आंदोलन की प्रेरना से भारत माता की छवी को किसने चितरित किया तो सौदेशी आंदोलन की प्रेरना से जिन्होंने भारत माता की छवी को चितरित किया उनका नाम है अवनिंदरनात टैगोर क्या नाम है अवनिंदरनात टैगोर खुदाई खिदमत गर की अस्थाफना किसने किया खुदाई खिदमत गर की अस्थाफना किये अब्दुलगफ़ार खान इस तरह से आपका 5.6 का इतिहास करे जितने भी कोश्चन थे उससे हम लोगोंने डिसकस कर लिया आप इसे आसानी से देखिए आपको जदी कोई doubt है तो आप हमें कमेंट करके पुछी हिए आपको ये वीडियो कैसा लगा, उसे भी कमेंट करके बताना ना भूले वीडियो को like करना ना भूले और यदि आप नए हैं तो subscribe करना भी नँभूले और अपने दोस्तों को जादा से जादा share करे ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाब मिल सके हम लोग फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद